नमस्कार, आप देख रहे हैं The Bihar Top, मैं हूं आदेशपुरी। पिछले दिनों बिहार सरकार ने मंत्रियों के वेतन और भत्तों में वृद्धि की। आपको बता दें कि हम आपको बताएंगे कि कितना कितना स्वीकृत हुआ है और कितना सैलरी बिहार के मंत्रियों को मिलेगा। आपको बताते चले कि मंत्रियों को अब हर एक महीने पैंसठ हज़ार रुपया वेतन मिलेगा और सत्तर हज़ार रुपया क्षेत्रीय भत्ता मिलेगा। राज्य सरकार ने बिहार के मंत्री वेतन और भत्ते अधिनियम 2006 की धारा चार के तहत प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करते हुए मंत्रियों के वेतन और भत्ता नियमावली में संशोधन कर दिया है। सरकार ने मंत्रियों को संशोधन के बाद प्रति महीने पैंसठ हजार रुपये वेतन और सत्तर हजार रुपये क्षेत्रीय भत्ता प्राप्त होगा। हाल में ही मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में हुई राज्य मंत्रिमंडल की बैठक में मंत्रियों के वेतन एवं भत्ता नियमावली में संशोधन का प्रस्ताव स्वीकृत किया गया। विभाग के आदेश के अनुसार संशोधन के बाद मुख्यमंत्री समेत अन्य मंत्रियों द्वारा मंत्री, राज्य मंत्री और उप मंत्री उप मुख्यमंत्री को पैंसठ हजार रुपये प्रति माह वेतन अनुमान्य किया गया है। जो विधानसभा या विधान परिषद के सदस्य नहीं हैं परंतु मंत्री हैं, उन्हें पैंसठ हजार रुपये वेतन अनुमान्य होगा, लेकिन यह वेतन शपथ ग्रहण से सिर्फ छः महीने तक ही मान्य होगा। इसके अलावा मंत्रियों का क्षेत्रीय भत्ता सत्तर हजार रुपये किया गया है। दैनिक भत्ता की राशि तीन हजार से बढ़ाकर पैंतीस सौ रुपये कर दिया गया है। इसके अतिरिक्त मुख्यमंत्री और मंत्रियों के आतिथ्य भत्ता का प्रावधान भी किया गया है। इसके तहत मुख्यमंत्री को दिए जाने वाले आतिथ्य भत्ता की राशि पच्चीस हजार से बढ़ाकर तीस हजार रुपये किया गया है। वहीं मंत्रियों के आतिथ्य भत्ता को चौबीस हजार पाँच सौ से बढ़ाकर तीस हजार रुपये किया गया है। तो आप देख सकते हैं कि बिहार में मंत्रियों के सैलरी में वृद्धि किया गया है, उनके आतिथ्य भत्ता में जो क्षेत्रीय भत्ता होता है उसे बढ़ाया गया है, फिर से उनका दैनिक भत्ता जो होता है उसे भी तीन हज़ार से पैंतीस सौ रुपये कर दिया गया है। और आपको बता दें कि ये जो है सरकार ने अपने कैबिनेट के बैठक में ये प्रस्ताव लाया और बिहार में जितने भी मंत्री हैं, चाहे वह कैबिनेट लेवल के हो, राज्य मंत्री लेवल के हो या उप मंत्री लेवल के हो, सभी के वेतन में वृद्धि किया गया है। वैसे मंत्री जो किसी भी आ, सदन के सदस्य नहीं हैं, उन्हें छः महीने तक ही वेतन देने का प्रावधान किया गया है, क्योंकि जब वो सदस्यता ले लेंगे उसके बाद उनका वेतन फिर आगे कंटिन्यू हो जाएगा। तो बिहार में आपको बता दें कि जो भी मंत्री हैं और मुख्यमंत्री हैं उनको सरकार लगातार रियायत दे रही है। कुछ दिन पहले ही आपने सुना हुआ सुना था कि कैसे उन्हें जो बिजली बिल आता है, जो टेलीफोन बिल आता है, उन सभी में रियायत दिया गया। सभी में जो कंजम्पशन है उसको बढ़ाने की और उसके लिए विशेष भत्ता का प्रावधान जो है सरकार के द्वारा किया गया है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर करें, हमारे चैनल The Bihar Top को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।